Subscribe to my channel and press the bell icon.
हम लोग फिर मैदान जा रहे हैं आज सेकंड डे और मेरे साथ सारे बैठी हुई पूरी टीम बैठी हुई है और यहाँ की फिटफिटी भी बहुत मज़ा मज़ेदार होता है। अभी हम लोग बीकानो फैक्ट्री के पास से निकलेंगे और बीकानो फैक्ट्री को भी आपको दिखाएंगे। दुनिया भर में फेमस है बीकानो। जब भी दिवाली आते हैं सबसे ज़्यादा गिफ्ट पैक जो खाने पीने की नमकीन, रसगुल्ले, गुलाब जामुन, बीकानो का पैक बहुत ज़बरदस्त होता है। Hello friends, how are you? आप लोग कैसे? सब ठीक ठाक, सब बढ़िया। आपका दोस्त सोमेन घोष फिर प्रेजेंट हो गया। फ्रेंड्स, आज हम लोग का बीकानेर में सेकंड डे है, कल फर्स्ट डे था और हमारा ये टोटल तीन दिन का टूर है। टोटल टूर तो ऐसे चार दिन का है, लेकिन क्लब Kite Fighting जो है तीन दिन होगी और एक दिन हम लोगों को रेस्ट करने के लिए चाहिए। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये उस तरफ जो है बीकानेर की टीम बैठी हुई है और अभी तो जस्ट गेम शुरू है, अभी बारह बज रहे हैं और हवा की स्पीड जो है यहाँ पे 14 किलोमीटर पर आवर से लेकर के 18 टू 19, कभी-कभी 22 किलोमीटर हो जाती है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि हम लोग गूगल में सर्च करते हैं कि आज विंड स्पीड क्या रहेगी, पर यहाँ पे जो है हवा की स्पीड कम ज़्यादा होती रहती है और कभी-कभी बवंडर भी आ जाता है और बहुत ख़तरनाक बवंडर आता है। ये पूरा डेजर्ट एरिया है, आप देख सकते हैं मेरे पीछे पूरा के पूरा ये डेजर्ट एरिया है और हमारी टीम के क्लब काइट फाइटर्स यहाँ पे बैठे हुए हैं। ये लोग यहाँ से पतंग उड़ा रहे हैं, या जो Delhi की टीम है यहाँ पे बैठी हुई है, मेरे पीछे आप देख सकते हैं। और माइक लगाने के बावजूद भी जो है यहाँ पे माइक काम नहीं कर रहा, हवा की जो आवाज़ है वो साफ़ सुनाई दे रही है फ्रेंड्स। और कुछ मांझा वांझा दिखा देंगे आपको, कुछ पतंग वगैरह दिखा देंगे, लेकिन Kite Fighting की वीडियो दिखाना बहुत मुश्किल होगा क्योंकि फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि पेच जो हैं ये बहुत दूर लड़ रहे हैं। हज़ार मीटर से स्टार्ट होकर के पंद्रह सौ पंद्रह सौ मीटर पे पेच लड़ रहे हैं, तो वहाँ पे वीडियो बनाना बहुत मुश्किल है। तो चलिए मांझा वांझा क्या यूज़ हो रहा है, पतंग वगैरह क्या यूज़ हो रहा है वो दिखाते हैं। दोनों टीमों की दिखाएंगे, पहले Delhi की टीम की दिखाते हैं, फिर बाद में बीकानेर की टीम की दिखाएंगे आपको। फ्रेंड्स, ये सब मांझा ये लोग Delhi से ए, बीकानेर लेकर के आए हैं। और ये देखिए, मैं रैपर तो नहीं खोलूँगा क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेत है, तो इसलिए जिस टाइम Kite Fighting की जाती है उसी टाइम ही जो है मांझे को खोला जाता है। अभी ये देखिए, बहुत अच्छे अच्छे मांझे हैं ये, एकदम टॉप मोस्ट कारीगर के मांझे जो हैं क्लब Kite Fighting में यूज़ होता है और एक से बढ़कर एक मांझा मेकर्स का मांझा यूज़ किया जाता है। तो मैंने सोचा क्यों ना इनको आप लोगों को दिखाऊं मैं, अभी और भी मांझा आपको दिखाऊंगा मैं। फ्रेंड्स, ये भी देखिए, बहुत अच्छे अच्छे मांझा मेकर्स का, मैं इसको क्लोज़अप करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। और ये सब बहुत अच्छा मांझा है और इन्हीं से क्लब Kite Fighting की जाती है फ्रेंड्स।
कल वाली रह गई वही हिसाब है।
वो देखिए बहुत अच्छा मांझा है। और इधर भी मैं आपको दिखाता हूँ, ये भी मांझा मेकर का आप नाम देख लीजिए। ये टॉप मोस्ट मांझा मेकर्स हैं, इन्हीं के मांझा क्लब काइट फाइटर्स यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स ये भी मांझा देखिए आप, ये टॉप मोस्ट इंडिया के टॉप मोस्ट मांझा मेकर्स के मांझा हैं। और इधर भी आप देख सकते हैं बहुत अच्छा अच्छा मांझा है फ्रेंड्स, एक से बढ़कर एक मांझा जो है क्लब काइट फाइटर्स यूज़ करते हैं।
जब इधर ये रहा तो।
क्योंकि ये जैसे दो शहरों का जब काइट फाइटिंग होती है तो दोनों ही शहर कोशिश करते हैं कि हम मैदान जीत ले, हम मैदान जीत ले, दोनों की पूरी भरपूर कोशिश रहती है। इसीलिए अच्छे से अच्छे पतंग और अच्छे से अच्छे मांझे का यूज़ होता है फ्रेंड्स। अभी आप देखिए कितने अच्छे अच्छे मांझे यहाँ पे यूज़ हो रहे हैं। और ये Delhi की टीम का मांझा दिखा रहा हूँ। अभी तक जो मैं आपको सारा मांझा दिखाया है, ये सारे के सारे मांझा Delhi वाले जो यूज़ कर रहे हैं उसका दिखा रहा हूँ। अभी थोड़ी देर बाद जो बीकानेर वाले मांझा यूज़ करेंगे उसको मैं आपको दिखाऊंगा। फ्रेंड्स अब हम ये जो बीकानेर की टीम वाले जो पतंग यूज़ कर रहे हैं, जो पतंग आज ये लोग लड़ाएंगे, तो उसकी थोड़ी सी एक छोटी सी वीडियो बना करके दें। भाई साहब ये थोड़ा सा पतंग उठा उठा करके आप दिखाएंगे किस तरह से। फ्रेंड्स ये सब पतंग जो है बहुत दूर, बीकानेर एक पूरे हिंदुस्तान के अंदर एक ऐसा शहर है जिनकी पतंगों का रेंज सबसे ज़्यादा दूर लड़ने वाली है। और यहाँ पे आकर के जो है बड़े बड़े क्लब वाले भी पस्त हो जाते हैं, क्योंकि ये लोग कई बार जो है बारह सौ से पंद्रह सौ मीटर के बीच में भी पतंग लड़ाते हैं। और इस रेंज पे पतंग लड़ाना जो है सबके बस की बात नहीं होती है। जो बहुत मजे हुए प्लेयर होते हैं, बहुत मजे हुए खिलाड़ी होते हैं, वही लोग इतनी दूर पे पेच लड़ा सकते हैं। और ये देखिए ये सब पतंगें जो दिखाई जा रही हैं बहुत अच्छे कारीगरों की बनी हुई पतंगें, एक से बढ़कर एक आला पतंग दिखाया जा रहा है आप लोगों को। और यही पतंग जो है ये लोग आज Delhi के खिलाफ लड़ाएंगे। और Delhi का भी पतंग मैंने आपको दिखा दिया और Delhi की मांझे की चरखी भी दिखा दी। ये देखिए कैसे खूबसूरत डिज़ाइनर पतंग भी है इनके पास। पूरे हिंदुस्तान से पतंग मंगवाते हैं ये लोग, हिंदुस्तान के हर कोने से, लखनऊ, कानपुर, बनारस, कोलकाता, मुरादाबाद, बरेली, रामपुर, मैं किस किस शहर का नाम लूँ, यहाँ तक कि बीकानेर में भी बहुत अच्छे अच्छे कारीगर हैं, काइट मेकर्स हैं जो पतंग बनाते हैं। आप लगातार पतंग देखते जाइए, कितनी खूबसूरत पतंग इन्होंने दिखाया। अब मैं एक दूसरा बॉक्स है उसकी भी दिखाने की कोशिश करता हूँ। हाँ ये देखिए फ्रेंड्स, हमने ये दूसरा बॉक्स भी खोल दिया, ये दूसरे प्लेयर का है, इनके भी पतंग देखिए। और हर टीम के अंदर सीनियर और जूनियर दोनों ही प्लेयर्स लाए गए होते हैं। आप देख सी-, देख सकते हैं ये पतंग कितना अच्छा, कितना खूबसूरत, और इनके कमान ठड्डे भी देखिए, इनके पेपर। ये पतंग देखिए फ्रेंड्स, ये किस कारीगर की पतंग है भाई साहब?
ये उसकी है अली नवाब की सर, मौर्य की पतंग है।
ओ ओ वाह भाई वाह, मैं थोड़ा सा मोहर पे क्लिक करूंगा इसके। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने मोहर पे क्लिक कर दिया। ये कितनी पुरानी पतंग है भाई साहब?
ये करीब साल पुरानी पतंग है।
अभी आपने ये तीस साल पुरानी पतंग देखी है और ये देखिए, ये भी पतंग में इशाक इशाक ओरिजिनल पतंग देखिए फ्रेंड्स।
इसाक की पतंग है ये।
और ये ओरिजिनल पतंग है इशाक की। और एक से बढ़कर एक पतंग, ये पतंग।
ये कोलकाता की।
ओहो, बहुत ही अच्छी अच्छी पतंगे हैं फ्रेंड्स इन लोगों के पास आप देख सकते हैं। और सीनियर जूनियर सब प्लेयर होते हैं एक टीम के अंदर। जूनियर प्लेयर्स को इसलिए रखा जाता है तब पेच छोटा हो जाए।
ये नौसाद की।
ये किसके आपके?
नौसाद की?
ओहो फ्रेंड्स ये सब मैं देखिए मोहर पे क्लिक कर रहा हूँ और आप लोग देखिए कितने अच्छे अच्छे पुराने पुराने पतंगे। ये देखिए ये भी पतंग बहुत पुरानी है। वाह ये देखिए ये असगर भाई मेरे भी फेवरेट हैं।
ये असगर फ़ोटो वाले की।
ये मेरठ के टॉप मोस्ट कारीगर हैं।
ये कलकत्ता पपई की।
हाँ ये देखिए कोलकाता वालों आप अपनी पतंग देखिए। मैं यहाँ पे एक मिनट ज़रा सा मेरे को इसको थोड़ा सा क्लिक करने दीजिए।
आप आराम से कर लीजिए।
नहीं नहीं कोई बात नहीं आ रहा है ये आ रहा है मैं दिखा पा रहा हूँ। बहुत अच्छी ये देखिए फ्रेंड्स ये पतंग बहुत अच्छी कारीगर की है और ये अभी आपको दिखा दिया था मैं।
असगर भाई की है।
सारी बहुत अच्छी अच्छी कारीगरों की पतंग है इनके पास और ये
मुरादाबाद की।
मुरादाबाद की पतंग देखिए फ्रेंड्स ये बहुत अच्छे कारीगरों की पतंग है। फ्रेंड्स ये देखिए ये सब सीनियर प्लेयर हैं और बीकानेर में उन्नीस सौ तिरपन की भी मैं क्लब देख रहा था 1953 में बनी हुई एक क्लब है जो क्लब हमारे से कल लड़ी थी, वो इतनी पुरानी क्लब थी। और इसमें देखिए आप थम्सअप कर दीजिए थोड़ा सा, ये यंग प्लेयर हैं और इधर सीनियर प्लेयर हैं। सीनियर प्लेयर जो है जूनियर प्लेयर्स के साथ अपना जो है ए, सारा उनको समझाते हैं कि भाई अपने पेज किस तरह से लड़ाना, उनको भी उस्ताद बना देते हैं आने वाले टाइम में। और जो जूनियर प्लेयर हो इसलिए रखा जाता है क्योंकि जो 300, 400, 500 मीटर पे पेज लड़े तब इनका इस्तेमाल किया जाता है। और जब बहुत दूर पेज लड़ता है तो ये सीनियर प्लेयर लोग लड़ाते हैं। हज़ार मीटर से ऊपर वाले ये सारे सीनियर प्लेयर हैं क्योंकि वहाँ पे एक्सपीरियंस काम आता है और यहाँ पे जो है ताकत काम आता है। ये प्लेयर ताकत का है और ये सारे जो प्लेयर बैठे हुए ये एक्सपीरियंस बांटते हैं अपना। बहुत अच्छा लगा आप लोगों को मिल कर के। मैं अभी और भी मेंबर से मिलाना चाहूँगा आप लोगों को। हम सब कर दीजिए, राजू भाई हैं, यंग प्लेयर हैं बीकानेर के और ये जो हैं काइट फाइटर हैं, क्लब काइट फाइटर हैं और ये तेज खींच करके लड़ाने वालों में से हैं। और भाई साहब आप भी थोड़ा सा ये देखिए मुंह पे इन्होंने पूरा एकदम टेप लगा रखा है, पूरा इसको लपेटा हुआ है इसलिए ताकि धूप वगैरह यहाँ की बहुत ख़तरनाक होती है। और ये इनकी पतंग उड़ करके जा रही है, आप देख सकते हैं। तो इन लोगों का मांझा वगैरह का बैग, पतंग का बैग ये देखिए सारा रखा हुआ है और पूरा ये डेजर्ट एरिया है, आप देख सकते हैं दूर दूर तक जो है रेत।
दूर तक रेत फैला हुआ है और रेत के सिवा आपको यहाँ पे कुछ नहीं दिखेगा। और ये जो क्लब काइट फाइटिंग है इतना आसान नहीं है, ये सबके बस की बात नहीं है यहाँ पे क्लब काइट फाइटिंग करना। बहुत जो ताकतवर लोग होते हैं, जो बहुत ही जो है मजबूत लोग होते हैं, वही क्लब काइट फाइटिंग कर पाते हैं। तो चलिए अब इनके पास जो मंझा वगैरह है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स देखिए, ये बीकानेर की टीम इस कारीगर का मांझा यूज़ कर रहा है और मैं थोड़ा सा पास ला करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये बीकानेर की टीम वाले इस मांझे को यूज़ कर रहे हैं। बहुत अच्छा मांझा है और काफ़ी दूर पेच लड़ रहा है, तो इसलिए पेचों की वीडियो नहीं बन पा रही। और भी थोड़ा सा चरखा दिखा दीजिए जो आपके पास है।
ये मिर्ज़ा जी का है।
और ओ वाह, ये मिर्ज़ा जी मेरे फेवरेट हैं, ये मेरे भी फेवरेट हैं मिर्ज़ा जी। ये ओरिजिनल मांझा है, जो इन लोगों के पास सारा मांझा देख रहे हैं ये सब ओरिजिनल होता है।
ओरिजिनल एकदम।
और इधर देखिए, ये भी मांझा देखिए, वाह क्या बात है, मिर्ज़ा जी मेरे फेवरेट हैं।
सिकंदर का?
और यहाँ पे जितने भी मांझे आपको दिखाए जा रहे हैं, ये क्लब,
ये अभी चलत में निसार खां।
वाह क्या बात है, सब कुछ इनके पास जो है बहुत अच्छा रहता है। मांझा, पतंग और लड़ाने का एक्सपीरियंस, तजुर्बा सब बढ़िया।
तो टेप लगवा।
फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बता दूं कि बीकानेर की जो क्लब काइट फाइटिंग है वो सबसे ज़्यादा टफ है पूरे इंडिया के अंदर, क्योंकि यहाँ पे रेत, चारों तरफ डेजर्ट और बिल्कुल खुले धूप के नीचे खड़े होकर के पतंग लड़ाना डेजर्ट में। और यहाँ पे जो अभी टेम्परेचर है, जो आपका आज 25 फरवरी को जो टेम्परेचर है, तो वो टेम्परेचर में भी बहुत फ्लक्चुएशन रहता है। जैसे 10 डिग्री से लेकर के आपका 35 डिग्री तक टेम्परेचर रहता है। यानी देखिए टेम्परेचर में कितना ज़्यादा फ्लक्चुएशन है और विंड स्पीड में भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन रहता है। कभी तो स्पीड 14 किलोमीटर पर आवर की रहती है और कभी-कभी 24 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पहुंच जाती है। तो कई बार यहाँ पे गूगल जो है ए, सही नहीं बता पाता है कि विंड की स्पीड क्या है और क्या नहीं है। और पीछे आप देखिए मेरा पूरा डेजर्ट के अलावा और कुछ नहीं है, रेत ही रेत चारों तरफ। फ्रेंड्स मेरे सामने भाई साहब जो खड़े हुए हैं ये बालाजी काइट क्लब से हैं और ये बीकानेर के काफ़ी फेमस क्लब काइट फाइटर हैं और इन्होंने जो है अपनी एक टीम यहाँ पे रखी हुई है बालाजी के नाम से। और भाई साहब हम लोग Delhi से आए हुए हैं और आप लोग बीकानेर से हैं, तो ये जो क्लब काइट फाइटिंग है तो रेगुलर होती रहती है बीकानेर में, ऑल ओवर इंडिया से लोग आते हैं यहाँ पे।
बिल्कुल ऑल ऑल इंडिया ओवर से आते हैं और पूरे साल पूरे साल होती है काइट वाले।
अच्छा, तो आप लोग कैसे कर लेते हैं यहाँ पे? तो जो टेम्परेचर है वो 50 डिग्री भी क्रॉस कर जाती है, तो आप लोग कैसे कर लेते हो इस तरह से ग्राउंड में आकर के? बड़ा है आपके जज्बे को तो मैं सलाम करता हूँ भैया।
बहुत गर्मी पड़ती है।
बीका बीकानेर में जो क्लब काइट फाइटिंग होती है, इसमें जो रेंज होता है ये आप लोग का हज़ार मीटर तो कुछ भी नहीं है, और हमारे को Delhi में हज़ार मीटर में पतंग बहुत मुश्किल से दिखाई देता है।
बिल्कुल।
यहाँ पे तो मैं 1200-1500 मीटर पे भी पतंग बहुत क्लियर देख रहा हूँ।
बिल्कुल दो हज़ार पे भी आपके पेच लड़ जाते हैं यहाँ पे।
अभी आप लोग सुन रहे हैं फ्रेंड्स की 2000 मीटर पे भी पेच लड़ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे पोल्यूशन नहीं है, पोल्यूशन का नामो निशान नहीं है और बहुत क्लियर व्यू रहता है और आप कितना दूर देखना चाहें तो आपको साफ साफ दिखाई दे जाएगा। यानी 2000 मीटर पे कल हमारा एक पेच लड़ा था, 1300-1400 मीटर तक भी कल हमारा पेच लड़ा है और आज भी देखिए बहुत लंबे पेच लड़ेंगे। इसीलिए जो पेचों की वीडियोज़ वगैरह जो है वो नहीं बन पाता है और हम लोग इसीलिए आप लोगों को पतंग और मांझे की ही वीडियो बना करके और मेंबर्स की वीडियो बना करके दिखाते हैं। तो चलिए भाई साहब, बहुत अच्छा लगा आपको, एक थम्स अप हो जाए। Thank you, thank you very much भैया। तो भाई साहब मेरी वीडियोस कैसा लगता है आप लोगों को?
बहुत बढ़िया वैसे आपकी हर वीडियो हम देखते हैं, आते ही बहुत बढ़िया वीडियो होती है आपकी, बहुत बिल्कुल बिल्कुल लाइक करते हैं, शेयर करते हैं।
अच्छा, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक भी करते हो, वीडियो को शेयर भी करते होगे अपने फ्रेंड्स के साथ। स्पेशल thanks भाई साहब आपको। ये देखिए फ्रेंड्स पेज लड़ रहा है और
काट दिया।
बहुत अच्छा पेज काट दिया, आप देख सकते हो पतंग जा रही है। फ्रेंड्स देखिए ये एक बीकानेर की टीम वाले अपने साथ जो है अदनान भाई की, अदनान अली का मांझा लेकर के आए। ये देखिए इस पर लिखा हुआ है, क्लियर बिल्कुल लिखा हुआ है। भाई साहब आपका नाम पूछ सकता हूँ?
मेरा नाम हकम अली।
अच्छा, तो ये मांझा भाई साहब आप आप मंगवाया, आपने मंगवाया?
हाँ हमने मंगाया,
ये तो बहुत अच्छा मांझा है, तो ये जल्दी मिलता भी नहीं है, है ना?
बहुत बढ़िया।
ये प्रॉब्लम है। क्या प्रोडक्शन कम है या तो डिमांड ज़्यादा है? अच्छा, इनका मांझा जो है कलकत्ते में सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा है, जहाँ तक मेरे पास जो मेरा तो चैनल है यूट्यूब में, आप लोगों को पता ही है सबको, और जो मेरे पास इन्फॉर्मेशन आ रहा है ये इनका मांझा बहुत ज़्यादा कलकत्ते में ही जा रहा है और बाकी शहरों में बहुत कम लोगों को मिल पा रहा है।
अच्छा हाँ,
या तो ये प्रोडक्शन बढ़ाए या तो Delhi वाले या बीकानेर वाले सब पहुँचे वहाँ पे बरेली और पहुँच गए।
ये हमारे मिलने वाले थे तो हमने उनको रिक्वेस्ट करी थी तो उन्होंने चार चक्की बनवा के भेजी।
चार चरखी मंगवा ली?
हाँ, चार मंगाई हमने।
अरे क्या बात कर रहे हैं सर, यहाँ पे तो लोगों को एक नहीं मिलती है,
चार मंगाई है।
सर हाँ चार।
चार मिल गई आपको।
मतलब वो रोड पर
ये देखिए फ्रेंड्स, मैं कलर भी दिखा देता हूँ और कलर बहुत अच्छा है मांझे का, बहुत बढ़िया मांझा है आपके पास।
मतलब
तो इसको लड़ा करके दूर के पेच में लड़ा करके बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को।
हाँ, उसने बोला भाई दो महीने रोकना या तीन महीने रोकना।
तो मैं अपने सारे सब्सक्राइबर्स को बोलना चाहता हूँ, काफ़ी सारे मेरे सब्सक्राइबर्स जानना चाह रहे थे कि अदनान भाई का मांझा का दिखाओ, पर फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ अभी तक मेरे पास अदनान भाई का मांझे का कोई भी चरखी नहीं था। और आज इवन आप लोग बिलीव नहीं करेंगे, आज मैंने फर्स्ट टाइम उनकी चरखी देखी बीकानेर में आके, Delhi में नहीं, मैं बीकानेर आया हुआ तो यहाँ पे चरखी दिखी, बहुत अच्छा लगा। चलिए बहुत thank you आप लोगों को बहुत ज़्यादा। यहाँ पे बहुत ज़्यादा मेरे को गर्मी ही लग रहा है और पसीना भी बहुत आ रहा है, तो इस करके वीडियो लंबा नहीं बना पा रहा हूँ मैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो है बीकानेरी कचौड़ी है और ये बहुत ही मसालेदार और बहुत जानदार होता है।
और बहुत ज़्यादा मसाला होता है फ्रेंड्स, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, इतना टेस्टी कि मज़ा आ जाता है इसको खा करके। और जो ये हमारे बीकानेर के क्लब के मेंबर्स हैं, वो हमारे लिए इस तरह से नाश्ता और ब्रेकफास्ट और फिर दोपहर का लंच, रात का डिनर सब कुछ ले लेके आते हैं और बहुत मेहमान नवाजी करते हैं। मैं इसको थोड़ा सा क्लोज़अप करके दिखाता हूँ। ये देखिए, बहुत सॉलिड कचौड़ियाँ हैं ये। आपका भी खाने का मन कर रहा होगा। फ्रेंड्स देखिए, अब ये पेच लड़ने जा रहा है और जो लेफ़्ट हैंड साइड पे टीम बैठी हुई है वो Delhi की टीम है और जो राइट हैंड साइड पे टीम बैठी हुई है वो जो है बीकानेर की टीम है। और बीकानेर की टीम भी बहुत मजबूत है, Delhi की टीम भी बहुत मजबूत है और दोनों बहुत ही अच्छे जो है पेच लड़ाते हैं। और ये पेच जो है आप, ये पेज टोटल 500 मीटर पे है, लेकिन मैं अपनी जगह से 200 मीटर आगे आ चुका हूँ, यानी मेरे को सिर्फ 300 मीटर कवर करना पड़ रहा है। आज जिस टाइम पतंगबाजी शुरू हुई थी यानी साढ़े बारह बजे, उस टाइम हवा की स्पीड बहुत अच्छी थी, लेकिन अब हवा की स्पीड काफ़ी कम हो चुकी है। अब हवा की स्पीड जो है आठ किलोमीटर रह गई है और पहले हवा की स्पीड जो थी पंद्रह किलोमीटर थी। और अब जो है मार धाड़ का पेच लड़ेगा। पहले तो पेच काफ़ी दूर लड़ा है तो इस करके पेच फंसा करके लड़ा है, ढीलम का ढील का पेच लड़ा है, लेकिन अब जो पेच लड़ेगा जिसके कंधे पे दम होगा, जिसके कंधे बाजू पे ताकत होगी, वही बाजी निकालेगा। जिसका पतंग मांझा डोर अच्छा होगा वही बाजी निकालेगा। और देखता हूँ कि कौन किसकी पतंग को काटता है। आप लोग दिल थाम करके बैठ जाइए और अभी पेच की तैयारी नहीं ली गई है, जब पेच की तैयारी ली जाएगी मैं बता दूंगा आपको। फ्रेंड्स मेरे सामने ये सब जो हैं बैठे हुए हैं और ये लोग बीकानेर से क्लब Kite Fighting देखने के लिए आए हैं। और भाई साहब, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है? ये देखिए कितने सारे लोगों ने सब्सक्राइब किया होता है, एक थम्सअप भी हो जाए। और आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे लोग इस तरह से पीछे भी बैठे हुए हैं, वहाँ से क्लब Kite Fighting को एंजॉय कर रहे हैं। चलिए हम आपको अब पेज दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सही हो गया। जो राइट हैंड साइड से है वो ऊपर से लड़ा रहा है, वो बीकानेर की टीम है। Delhi वाले ने बहुत तेज खींचा, लेकिन बीकानेर ने टेपर गद्दा मार करके, बाहर का गद्दा मार करके ये पेच काट दिया। बीकानेर ने बहुत अच्छा पेच काटा। वो Delhi की पतंग कट करके जा रही, उछलती कूदती जा रही, उसको आगे बच्चे पकड़ेंगे और लूट करके ले आते हैं। फिर यहीं पे मैदान में जो क्लब काइट फाइटर है उनको दस दस रुपये में वापस भेज देते हैं। यही इनकी रोजी रोटी होती है जो गरीब बच्चों की, वो पतंगें ला ला करके वापस इनको देते हैं, उसके बदले में इनको दस रुपये मिलता है, लेकिन बहुत मेहनत करना पड़ता है फ्रेंड्स। तो चलिए नेक्स्ट पेज देखिए। वो देखिए वहाँ पे बच्चों ने उस पतंग को पकड़ लिया। अब इसको उतारेंगे, उतार करके अपने पास रखेंगे। शाम तक दस बीस पच्चीस पचास जितने भी पतंग हो जाएगी वो सब ला करके इन्हीं को ही वापस भेज दिया जाता है। ये हर शहर में इसी तरह का ही होता है, ये सिर्फ अकेले बीकानेर में ही नहीं, लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद सब जगह ऐसा ही होता है।
करती है।
कल कल जो हवा होगी ना।
फ्रेंड्स देखिए फिर से पेच लड़ने जा रहा है और जो है राइट हैंड साइड का प्लेयर नीचे से लड़ाएगा, लेफ्ट हैंड साइड का ऊपर से लड़ाएगा। और अभी मैं कुछ बीकानेर के बारे में बता दूं कि बीकानेर की जो दो सबसे पुरानी क्लब है, महफिल काइट क्लब और शक्ति काइट क्लब, ये दोनों उन्नीस सौ तिरपन की बनी हुई है फ्रेंड्स। 1953 की बनी हुई काइट क्लबें हैं जो आज भी लड़ रही है और उसके बाद भी काफ़ी सारी क्लबें बन चुकी है। और यहाँ पे 30 से 35 काइट क्लब हैं, 30 टू 35 काइट क्लब्स हैं और दो एसोसिएशन है। और अभी देखिए पेज देखिए, अब पेज लड़ने जा रहा है और जो मेरे ख्याल से शायद जो लेफ्ट हैंड साइड का प्लेयर है वो नीचे से लड़ाएगा, राइट हैंड साइड वाला ऊपर से लड़ाएगा। देखते हैं इस पेच में क्या होता है, अभी तक सही हुआ नहीं है और दोनों ने कमर कस लिया है, दोनों अपनी अपनी ताकत का प्रदर्शन करेंगे फ्रेंड्स। आज दोनों ये ठान करके आए, आज चल देखे किसमें कितना है दम, और यही जज्बा लेकर के, यही ख्यालात लेकर के दोनों प्लेयर जो है अपने पेज की तैयारी करके आते हैं घर से। और ये पेज सही हो चुका है, राइट हैंड साइड वाला जो है ऊपर से लड़ाएगा, लेफ्ट हैंड साइड वाला नीचे से लड़ाएगा। अभी देखते हैं किसके अंदर कितना दमखम है। और पिछला पेज जो है ऊपर वाले ने काट दिया था, यानी जो राइट हैंड साइड का प्लेयर है उसने पिछला पेज काटा था और इस बार भी वो ऊपर से ही लड़ा रहा है। दोनों एक दूसरे के नब्ज को टटोल रहे हैं दोनों प्लेयर, किसका कौन सा हिस्सा कमज़ोर मिलेगा वहीं से ये खेच मारते हैं, दबा करके खींचते हैं, बिल्कुल आंखें बंद करके और दांत भींचते हुए खींचते हैं और पूरा एक दूसरे के दमखम को टो लेते हुए जो है पेच लड़ाते हैं। और ये चले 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 रुक गए और ऊपर वाले ने अपनी चाल चल दी और नीचे वाले ने डॉज दे करके पेच काट दिया, यानी जो लेफ्ट हैंड साइड का प्लेयर है उसने डॉज दिया उसको, यानी थोड़ा सा बेवकूफ़ सा बनाया और फिर उसके बाद पेच को फंसा करके थपकियां मार करके पेच काट दी। इस बार जो है बीकानेर का पतंग कट गया, Delhi ने काट दिया। देखिए फ्रेंड्स फिर से लड़ने जा रहा है और जो लेफ्ट हैंड साइड का प्लेयर है वो नीचे से लड़ाएगा, राइट हैंड साइड वाला फिर से ऊपर से लड़ाएगा। और देखिए इस पेच में क्या होता है, जिसने पिछला पेच काटा था लेफ्ट हैंड साइड से उसने डॉज दे करके पिछला पेच बहुत अच्छा काटा था। और इसमें जो है तरह तरह के जो है हथकंडे, तरह तरह के जो तरकीब जो है अपनाए जाते हैं और दमखम भी लगाया जाता है, यानी शारीरिक ताकत और बुद्धि का परिचय दोनों देना पड़ता है क्लब काइट फाइटिंग के अंदर। और ये क्लब काइट फाइटिंग का जो गेम होता है ये बहुत ही मस्त होता है। और पतंगबाजी का स्पोर्ट्स एक ऐसा स्पोर्ट्स है जो आपके बचपन से शुरू होता है, जवानी भर रहता है और बुढ़ापे में भी रहता है। सिर्फ यही एक खेल जो है आप पूरे बुढ़ापे तक भी करते रहते हैं और बाकी सब गेम जो है वो छूट जाता है, वो आपके बुढ़ापे तक साथ नहीं देता। लेकिन क्लब काइट फाइटिंग एक ऐसा स्पोर्ट्स है जो आपके बुढ़ापे तक साथ देता रहता है। और देखिए ये ऊपर नीचे का पेच हो चुका है और दोनों ने ही जो है बहुत अच्छी जगह पकड़ ली है। अब देखिए क्या होता है इस पेच के अंदर।
नीचे वाला जो है, नीचे वाला अभी तक सही हुआ नहीं है फ्रेंड्स, और
कुल लड़ा रे
अब सही हो गया, सही की आवाज़ आ गई और ये पेज का रेंज 500 मीटर है।
कट गया बबलू।
पेज फंसा हुआ है फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा दोनों ने जो है कमज़ोर कड़ी को पकड़ रखा है। क्या होगा पता नहीं, जो होगा देखा जाएगा आगे। बहुत ही अच्छा दोनों ने जो है इस बार फिर से डॉस दे करके पेज को बहुत अच्छा फंसाया। दोनों का ही पेज बहुत अच्छा है और डोर पे डोर चल रहा है। इतने कम हवा में भी पेज को फंसा करके जो है खींच करके काट दिया। वो देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छा जो Delhi के एक प्लेयर ने बहुत अच्छा पेज काटा। आप देखिए वो पतंग जो है ज़मीन पे, ज़मीन तक जा रही है। Delhi ने बहुत ही अच्छा, इस प्लेयर ने बहुत अच्छा पेज काटा। इस प्लेयर ने पहले भी एक पेज काटा था, अभी फिर से एक पेज काट दिया। फ्रेंड्स देखिए सूर्यास्त का टाइम हो गया है और बिल्कुल सूरज जो है अस्त होने वाला है। इसका मतलब क्या है, अब लिमिटेड पेज लड़ेंगे। और इस तरफ मैं देख सकता हूँ आसमान में, इधर आप देखिए चांद निकल आया है।
साढ़े छः का टाइम हो चुका है।
दो तीन पेज लड़ेंगे फ्रेंड्स मुश्किल से। ये देखिए फ्रेंड्स, ट्रैक्टर को आप देख रहे हैं कि डेजर्ट पे कैसे चल रहा है। इसके चक्के तो लग रहे हैं, कभी सीधे चल रहे हैं और कभी टेढ़ा चल रहा है, और एक और आ रहा है, एक के पीछे एक। ये देखिए, कभी आपको लगेगा चक्के इसके उल्टे चल रहे हैं और कभी लगेगा कि चक्के सीधे चल रहे हैं। आप देखिए चक्के सीधे दिख रहे हैं, पहले आपको चक्के उल्टे दिख रहे थे। फ्रेंड्स देखिए फिर से पेच लड़ने जा रहा है और जो लेफ्ट हैंड साइड का प्लेयर है वो नीचे से लड़ाएगा, राइट हैंड साइड वाला ऊपर से लड़ाएगा। और लेफ्ट हैंड साइड वाले ने दो पेच काट रखा है और लेफ्ट हैंड साइड के प्लेयर ने दो पेच काटा हुआ है। अभी देखिए इस पेच के अंदर क्या होता है, अभी तक सही की आवाज़ आई नहीं है। हो गया शायद सही, बहुत तेज खींचा और
बहुत बढ़िया बेंच काट।
बहुत ही अच्छा ऊपर से लड़ाने वाले ने पेच काट दिया। यानी राइट हैंड साइड के प्लेयर ने बहुत अच्छा पेच काटा और वो देखिए अपनी पतंग को बना करके ऊपर ले आया पेच काटने के बाद।
फ्रेंड्स देखिए फिर से पेच लड़ने जा रहा है और इस पतंग की डोर बिल्कुल हमारे सर के ऊपर से जा रही है, इसीलिए कैमरे के अंदर कभी कभी इसका आपको डोर दिखेगा पतंग का। और इस बार जो है राइट हैंड साइड का जो प्लेयर है, राइट हैंड साइड वाला नीचे से लड़ाएगा और लेफ़्ट हैंड साइड वाला ऊपर से लड़ाएगा। और ये देखिए पेच में क्या होता है, दोनों ही प्लेयर यंग और ताकतवर प्लेयर हैं फ्रेंड्स। इसके अंदर दोनों ही तरफ के प्लेयर जो हैं यंग और ताकतवर। और तो अभी सही हुआ नहीं, सही की आवाज़ आई नहीं, सही की आवाज़ आएगी तो पता लग जाएगा। राइट हैंड साइड वाला नीचे से, लेफ्ट हैंड साइड वाला ऊपर से लड़ा रहा है। काफ़ी तैयारी ले चुके हैं। ये जो क्लब Kite Fighting का वीडियो देख रहे हैं ये बीकानेर से आप लोगों को दिखाया जा रहा है, Bikaner club kite fighting ground से दिखाया जा रहा है। और ये देखिए सही हो गया है और दोनों ने तैयारी ले ली है, ज़बरदस्त तैयारी ले रखी है दोनों ने। ये चला ऊपर नीचे से दोनों, और इस बार जो है लेफ्ट हैंड साइड वाले ने पेच काट दिया। लेफ्ट हैंड साइड वाले ने बहुत ही अच्छा गद्दा मार करके पेच काटा और राइट हैंड साइड वाले की पतंग कट गई। वो देखिए आप स्क्रीन में वो पतंग जा रही है, झूमती हुई जा रही है, लहराती बल खाती हुई जा रही है और वो पतंग आगे निकल गई। अब उस पतंग को फिर से बच्चे लोग पकड़ेंगे। और अभी देखिए लेफ्ट हैंड साइड से लड़ाने वाला नीचे से लड़ा रहा है, राइट हैंड साइड से लड़ाने वाला ऊपर से लड़ा रहा है और दोनों ने जो है बहुत अच्छी जगह मुड्डे सजाए हुए हैं। खामोशी से दिल थाम करके इस पेज को देखिए, क्योंकि ये पेज आखिरी पेज है और आखिरी पेज बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है। मैं फिर से बता दूं कि लेफ्ट हैंड साइड वाला जो है नीचे से लड़ा रहा है और राइट हैंड साइड वाला ऊपर से लड़ा रहा है। दोनों कोई भी मौका नहीं चूकना चाह रहे हैं। पेज धीरे धीरे छोटी होती जा रही है। पेज दोबारा से हो गया फ्रेंड्स। फ्रेंड्स रेत पे खड़े होकर किस तरह से पेच लड़ाना बहुत मुश्किल काम है। आप किलोमीटर दर किलोमीटर देख सकते हैं, रेत ही रेत है, रेत के पहाड़, सब कुछ रेत है चारों तरफ। ये देखिए बिल्कुल पूरा इस तरह से रेत है और रेत के खड़े, रेत के ऊपर खड़े होकर के ये लोग पतंगबाजी करते हैं और ये बहुत ही मुश्किल काम होता है फ्रेंड्स। आप मैं जहाँ तक भी कैमरा घुमाऊंगा आपको सिर्फ रेत का टीला ही दिखेगा।
देखिए फ्रेंड्स, पेच एक बार कैंसिल होने के बाद दोबारा फिर से शुरू हुआ है और जो लेफ़्ट हैंड का प्लेयर है, लेफ़्ट हैंड साइड का, वो नीचे से लड़ा रहा है, राइट हैंड साइड वाला ऊपर से लड़ा रहा है और बिल्कुल दिल थाम करके जो है सही हो गया है। दिल थाम करके आप इस पेज को देखिए, क्योंकि इस पेज के बाद जो है गेम बंद हो जाएगा। ये लास्ट पेज है और काफ़ी अंधेरा भी हो गया है, यहाँ पे पूरा डेजर्ट है और डेजर्ट में क्लब Kite Fighting करना इतना आसान नहीं होता है। ये काट दिया जी, राइट हैंड साइड वाले ने ऊपर से पेच काट दिया, बहुत अच्छा पेच काटा। अब ये देखिए पतंग जा रही है, वहाँ पे इस पतंग को जो है बच्चे पकड़ लेंगे। अभी तक पकड़ा नहीं है, अभी चलती चली जा रही है। जैसे ही पकड़ेंगे पतंग की चाल बदल जाएगी। शायद बच्चों को अंधेरे में नहीं दिख गया डोर, उन्होंने डोर पकड़ ली, इस पतंग को पकड़ लिया गया, अब इसको उतार रहे हैं। अच्छा तो फ्रेंड्स, अब मैं ये वीडियो बंद करूँगा। मेरा वीडियो कैसा बना ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। तो आप देख सकते हैं चारों तरफ जो है बिल्कुल एकदम सुनसान हो गया और यहाँ पे स्ट्रे डॉग्स जो हैं वो भौंक रहे हैं। दूर दूर तक देख सकते हैं डेजर्ट के टीले, डेजर्ट के पहाड़। तो मेरे इस वीडियो को तो ज़रूर लाइक कर देना। बहुत जल्दी हम आपको अगले वीडियो के अंदर मिलेंगे। और डे टू का जो डे टू था, ये आज का जो है ये शाम के वक्त हम लोग इस वीडियो को पूरा बंद कर रहे हैं और बहुत जल्दी हम आपको अगले वीडियो के अंदर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय।